दोस्तों वैसे तो आर्मी BTS के बारे में काफ़े कुछ जानती है वो इतने टैलिंटेड है और अपने म्यूजिक से उन्होंने दुनिया भर में अपना नाम बना ही लिया है BTS का जो फैंडम है वो शायद दुनिया में सबसे बड़ा फैंडम है और उनके सिवा किसी के इतने सारे फैंस नहीं है तेकिन दोस्तों अभी पी काफी सारी आर्मीज को BTS की एज को लेकर कंस्यूजन है तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमें सब्स्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर ले और साथ में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले तो दोस्तों आप में से कई सारे लोगों ने कमेंट्स में मुझसे BTS की एज और उनके बर्डे पूछे थे और उस पर वीडियो बनाने की बात भी कही थी और इसलिए आज मैंने ये वीडियो बनाई है दोस्तों कई सारे आर्मी को ये कंफ्यूशन है कि BTS की एज काफी जादा है और वहीं कुछ आर्मी को ऐसा भी लगता है कि BTS की एज काफी जादा कम है तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि BTS के मेंबर्स की एज की रेंज 22-30 है यानि कोई भी मेंबर 20 की एज से कम नहीं है और कोई भी मेंबर 30 की एज से जादा नहीं है दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में हर मेंबर की individual एज और उनके बढ़ते की तो दोस्तों सबसे पहले आते हैं हमारे BTS मेंबर आर्म पर दोस्तों आप ये तो जानते ही है कि BTS मेंबर RM सबसे बहतरीन लीडर है और इसी वज़ा से आज उनका गुरूप इतना आगे पहुँच पाया है क्योंकि एक गुरूप को आगे बढ़ाने में उसके लीडर का काफी में रोल होता है दोस्तों इसके साथ साथ RM एक बहुत ही अच्छे रैपर भी है लेकिन दोस्तों काफी सारी New Armies को ये confusion है कि गुरूप के लीडर होने की वज़ा से RM सबसे बड़े मेंबर है लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है RM सिफ 26 years के है और वो गुरूप के सबसे बड़े मेंबर नहीं है दोस्तों उनका बड़्डे सब्टेंबर 12, 1994 में होता है और दोस्तों उनका बड़्डे हाली में आने ही वाला है दोस्तों हम बात करें हमारे next member की तो वो है जिन दोस्तों जिन वर्डवाइड हैंसम भी है वो एक माहिर सिंगर है उनकी आवाज कुछ खास तरीके की है क्योंकि वो हाई से लेकर लो सारी पिच्चेस में गाना गा सकते है स्ट्रफों BTS में आये थे तो वो डांस में जादा अच्छे नहीं थे तेकिन अब प्रेक्टिस करने के बाद वो डांस में भी काफी जादा माहिर हो गए है और दोस्तों सबसे खास बात तो ये है कि ग्रूप के सबसे बड़े मेंबर जिन है उनकी एज है 28 येल्स और उनका बर्ड़े है 4 दिसमबर 1992 दोस्तों जिन ग्रूप के ओल्डेस मेंबर है और वो सभी मेंबर का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं दोस्तों बात करें हमारे नेक्स्ट मेंबर की तो उनकी एज जिन और आरम के बीच में है यानि 26 से 28 की बीच में है दोस्तो हम बात कर रहे हैं हमारे BTS Suga की दोस्तो Suga Group के rapper हैं और वो काफी ज़्यादा cute है और वो बहुत अच्छा dance भी कर लेते हैं दोस्तो Suga की age है 27 और उनका birthday है 9 March 1993 दोस्तो इसके बाद हम बात करते हैं हमारे चहीते member J-Hope की दोस्तो J-Hope Army की sunshine है क्योंकि वो हमेशे smile करते रहते हैं और उन्हें देखते ही बहुत ज़्यादा brightness पील होती है वो ग्रूप के lead dancer भी हैं और दोस्तो उनकी उमर है 26 year और उनका birthday है 18 February 1994 दोस्तो RM और J-Hope का birthday year सेम है जो की 94 है और जिसकी वज़े से उन दोनों को साथ में 94 भी बुलाते हैं दोस्तो इसके बाद आते हैं हमारे छोटे छोटे members पर सबसे पहले बात करेंगे Jimin और V की दोस्तो इन दोनों को प्यार से 95 भी बुलाते हैं क्योंकि इन दोनों का birthday year 95 है दोस्तो जिमिन ग्रुप के काफी बढ़िया डांसर है और उनकी वोइस काफी हाइपिच है वो लीट सिंगर भी है दोस्तो आर्मी ने उनका प्यार से नाम रखा है जो की क्यूट मोची है दोस्तो जिमिन की उम्र 25 यर्ज है और उनका birthday 13 अक्टूबर 1995 को आता है दोस्तो बात करें हमारे चहीते मेंबर वी की जो की वर्ड्स मोस्ट हैंसम मैं का टाइटल हाली में जीच चुके है वो एक बेहर टैलेंटेट सिंगर है उनकी वोईस काफी डीप है और बहुत ज्यादा एक्ट्रेक्टिव है दोस्तो वी भी 25 यर्ज के ही है इसका मतलब होता है कि जिमिन और वी की एर्ज सेव है दोस्तो उनका birthday 30 दिसंबर 1995 को आता है दोस्तो हम बात करें हमारे सबसे छोटे मेंबर यानि golden mark ने जंको की तो उनका birthday आने ही वाला है दोस्तो जंको क मल्टी टैलेंटेड है योकि वो सिंगर के साथ साथ एक बहुत अच्छे डांसर भी है वो ग्रुप के लीड वोकलिस्ट है वो स्पोर्ट्स में भी काफी एक्टिव रहते हैं वो टाइकॉंडो में भी बहुत जाधा अच्छे हैं इसके साथ साथ उनकी ड्राइंग भी काफी जाधा अच्छी है और इसलिए उनको golden mark ने बोला जाता है दोस्तों जंकुक अभी 23 यर्ज के हैं और वो आने वाले बर्द्धे में 24 यर्ज के हो जाएंगे उनका बर्द्ध 1 सप्टेंबर 1997 को होता है दोस्तों जिमिन वी और जंकुक को साथ में मैकने लाइन भी बुलाते हैं क्योंकि वो ग्रुप के तीनों सबसे छोटे मेंबर हैं तो दोस्तों आपको एवीडियो कैसी लगी हमें कमेंस में ज़रूर बताएं क्या आपको भी बीटेस की एज को लेकर कोई भी कन्फ्यूशन था वो क्लियर हुआ या नहीं हमसे ज़रूर शेयर करें और अगर आपको एवीडियो अच्छी लगी हो तो हर आर्मी तक इसे ज़रूर पहुचा दे ऐसी वीडियो के लिए यूँ ही हमसे जुड़े रहें मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में